विस्व के खुबसूरत जीवों में से एक खर्गोस बेहत खुबसूरत वा चंचल जानवर है विस्व के कई देशों में आमतोर पर पाया जाने वाला या जीव दिखने में बेहत खुबसूरत वा चुने पर मकमल जैसा महसूस होता है खर्गोष जंगली जानवर होने के साथ साथ पालतू जानवर भी कहलाता है क्यूंकि भारत समेट कई देशों में इस जानवर को पाला जाता है जी हाँ दोस्तों आज के हमारा वीडियो इसी खुबसूरत जीव के बारे में है आज हम आपको खर्गोस से जुड़े कुछ बेहद रोचक तैथ्य वताने जा रहे हैं जो आपने आज से पहले साय भी कहीं सुने होंगे तो देर ना करते हुए चलिए जानते हैं नमबर एक खर्गोस अस्थनपाई जीवों में आने वाला एक खुबसूरत जीव है और यह लेपोरीडी परिवार का सदश से है उदहरन के तोर पर चमगादाडवा गधावी अस्थनपाई जीवों कि स्रेनी में आने वाले जीव है नमबर दो खर्गोस समाजिक जीवन वेटित करने वाले जानवारों कि स्रेनी में आता है और यह अक्सर समाज बनाकर यह समू में रहते है नमबर तीन दुनिया के आदे से ज़्यादा खर्गोस उतरी अमेरिका में रहते हैं और यह जमीन में घर बनाकर रहते हैं जिने आम हासा में बिल कहा जाता है नमबर चार खरगोस के जमीन में बने बिलों के समू को वारेन कहा जाता है नमबर पाँच आपको जानकर हैरानी होगी खरगोस से उन भी प्राप्त की जाती है और इस उन का नाम अंगोरा उन होता है नमबर छे खर्गोस के कान लगबग 4 इंच तक लंबे होते हैं और इनमें याद रखने के गजब की सकती होती है और थात इनकी मेमोरी पावर कमाल की होती है 7. क्या आप जानते हैं खर्गोस का बच्चा पैदा होने के 11 दिन बाद अपने आखे खुलता है तित्यादी खाने वाला जीव है और यह साकारी होते हैं नमबर दस एक स्वश्टे खरगोस के दो साल में एक बार बाल जरूर गिरते हैं और नए बालोग जाते हैं नमबर यारा क्या आप जानते हैं खरगोस के अब तक केवल आठ परजातियों को ही ख़जा जा चुका है जिन में लोग परजाती विश्व में सबसे खुब सूरत परजाती मानी जाती है इस परजाती का खरगोस आम तोर पर सफेद रंग के होते हैं और इनका रंग भोथत तक सफ़ेद बतक से मेल खाता है नमबर बारा खरगोस का जीवन काल लगवग 9 से 12 साल के बीच होता है और इने भिन भिन तरह की आवाज निकलने में भी महारत हासिल है अगर आपको खरगोस से जुड़े हैरान कर देने वाले रोचक वा दिल्चस्प तत्य पसंद आया है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा सेर करें आपका किया गया एक सेर हमारे चैनल का होसला बढ़ाने में अहम योगदन देता है आप हमसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्क्राइब करके हमारे फेस्बूक ग्रूप को जोइन कर ले धन्यवाद